Hey everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप कि हमेशा की तरह बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज का जो टिप्स है बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, इसके लिए वीडियो को देखिएगा लास्ट तक। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की जो अपडेट है वो मिल सके। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए फटाफट आज की टिप्स को स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टिप्स है वो है दूध को लेकर के। देखिए पतीले में जब भी हम लोग अपना दूध वगैरह बॉईल करके रखते हैं, क्या होता है कि गर्मा गर्म दूध को हम लोग फ्रिज में नहीं रख सकते हैं। ये सबको पता होता है कि गर्मा गर्म दूध को फ्रिज में नहीं रखा जाता है और किचन में अगर छोड़ दिया जाए, अगर इसे कवर करके भी, तो जिस घर में बिल्लियों का आना जाना होता है वो अक्सर दूध को बर्बाद कर देते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि आपको दूध के पतीले को कवर करके इस तरीके से क्लॉथ पिन का इस्तेमाल कीजिए। अब क्या है ना कि इसका जो ढक्कन है वो कवर जो है वो बिल्कुल भी नहीं घसकेगा और चाहे बिल्ली हो चाहे चूहे हो वो बिल्कुल भी इसे छू नहीं पाएंगे। गर्मा गर्म दूध जो है ना बिल्ली पी भी नहीं पाती है, लेकिन इसे फेंकना पड़ता है अगर उसका मुंह लग जाए तो। तो इस तरीके से क्लॉथ पिन के इस्तेमाल से आप दूध को बिल्कुल सेफ रख सकते हैं। देखिए बच्चे जब भी स्कूल से पढ़ कर के आते हैं तो उनके हाथों में पैरों में इस तरीके से पेन का जो है ना कुछ ना कुछ लिखा हुआ रहता ही है और ये आसानी से जाता नहीं है। तो किस तरीके से इसे बिल्कुल आसानी से साफ़ करेंगे, इसके लिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, लास्ट तक देखिएगा। करना क्या है कि आपको वैसलीन का इस्तेमाल करना है जो कि हम सभी के घर में होती है। बस वैसलीन को जहाँ पर भी पेन का लिखा हुआ है बच्चे के हाथ में इस तरीके से हल्के हाथों से रब कर लेना है और किसी भी कॉटन से इस तरीके से अगर आप इसे थोड़ा सा रगड़ करके पोंछ देंगे तो ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। कोई भी पेन हो उसकी जो लिखावट है वो पूरा, उसका जो लीड है वो एकदम कॉटन में आ जाएगा और आपका हाथ है वो एकदम साफ़ हो जाएगा। तो इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल तरीका है पेन के लीड को हाथों से पैरों से हटाने का। तो आते हैं अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ। यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैंने गैस को ऑन कर दिया है। गैस को ऑन करने के बाद नाइफ़ को गर्म करना है, ठीक है। अब मैंने नाइफ़ को क्यों गर्म किया है, किस लिए गर्म किया है, इसके लिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। देखिए इस तरीके का जो कोल्ड ड्रिंक का बॉटल होता है बीस रुपये वाला, वो हम लोग सभी अपने घर में लाते हैं, यूज़ करते हैं और इसे डस्टबिन में डाल देते हैं। तो आज इसे डस्टबिन में नहीं डालना है, इस तरीके से यहाँ पर इसे एक छोटा सा कट लगा लेना है। बहुत ही ज़्यादा छोटा कट नहीं लगाना है, बिल्कुल आपके जैसे फिंगर का जो एक पोड़ होता है कम से कम उतना होना चाहिए, इतना सा इसमें कट लगा लेंगे। ये आसानी से यहाँ पर कट हो जाएगा क्योंकि नाइफ़ जो है वो बिल्कुल गर्म है, ठीक है। तो ये हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है, मार्केट से जब कभी भी हम लोग कुछ ले करके आते हैं तो इस तरीके का जो कॉइन्स होता है, चेंज पैसे बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, धीरे धीरे घर में जमा हो जाते हैं, इधर उधर फैले रहते हैं। तो आपको एक एक करके इस तरीके से आप इस डब्बे में स्टोर करके इसे रख सकते हैं और जब मर्ज़ी हो, जब ज़रूरत हो तो आप इसे यूज़ भी कर सकते हैं। आते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ। तो ये यहाँ पर मैंने गैस को ऑन करके एक तवे को रख दिया है। तवा जो है यहाँ पर बिल्कुल गर्म है और यहाँ पर मैंने तीन शैम्पू के पॉच ले लिए हैं। कोई भी शैम्पू आपके घर में हो वो ले लीजिए। तो यहाँ पर मैंने क्लिनिक प्लस शैम्पू का इस्तेमाल किया है। इसे एक किसी भी चीज़ से आपको कट लगा लेना है। काटने के बाद देखिए यहाँ पर मैंने गरम तवे के ऊपर शैम्पू को डाला है। क्यों डाला है, किस लिए डाला है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इसे देखना ताकि आपकी भी जो लाइफ है वो बेहद आसान हो हो सके। तो देखिए यहाँ पर मैंने सिर्फ तीन ही शैम्पू का इस्तेमाल किया है और इसके साथ में कौन-कौन सी चीज़ें जाएंगी तो वीडियो को बिल्कुल स्किप किए लास्ट तक देखिएगा। बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स हैं और इससे हमारे घर के काम जो है वो बेहद आसान हो जाएंगे। तो यहाँ पर बस गैस को धीमा करके शैम्पू को थोड़ा हल्का सा हमें कुक कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए तवा जो है वो गर्म हो चुका है। थोड़ा सा पानी इसमें डाल देना है, बिल्कुल आधा ग्लास से भी कम। यहाँ पर मैंने बिल्कुल आधा ग्लास से भी कम थोड़ा सा पानी इसमें डाल दिया है। अब इसे मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसमें कौन सी ऐसी चीज़ डालेंगे गाइस जिससे जो ये शैम्पू वाला जो केमिकल है वो इतना अच्छा हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, जिससे हमारी काम जो है वो बेहद आसान हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच के करीब बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल किया है। ये हम सभी के घर में होती है, तो बस यहाँ पर एक चम्मच ही बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल करना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने पर यहाँ पर अब हमें गैस का फ्लेम जो है वो ऑफ़ कर दिया है, ठीक है। तो ये हमारा बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है और इसे आप किसी भी बॉल में, गर्मा गर्म है तो किसी भी बॉल में ही इसे हमें रखना है और इसका इस्तेमाल कैसे करना है, कहाँ करना है, ये जान लीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए कर लीजिएगा। और दुनिया के कौन से कोने से मेरी वीडियो को देख रहे हैं, कमेंट में अपना नाम और अपने शहर का नाम ज़रूर डालिएगा ताकि मुझे भी पता चल सके कि मेरी वीडियो कहाँ कहाँ चल सक चल रही है और मैं भी आपको थैंक यू बोल सकूँ। तो ये जो है वो बिल्कुल हमारा बनकर रेडी हो चुका है। गैस को ऑफ़ कर दिया है मैंने और इसे हम एक बॉल में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर गर्मा गर्म है बिल्कुल, इसे आपको किसी भी बॉल में ही ट्रांसफ़र करना है। जब ये ठंडी हो जाए तो किसी भी स्प्रे वाली बॉटल जो होती है उसमें आप डाल दीजिएगा। और इसका इस्तेमाल कैसे करना है, बेहद आसान है, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो ये बिल्कुल रेडी हो चुका है गाइज़। अब इसका इस्तेमाल हमें करना है अपने गैस स्टॉप के ऊपर, अपने मिक्सर के ऊपर, ठीक है। जहाँ पर भी आपको चिकनाई वाली चीज़ रहती है ना, जहाँ पर ज़्यादा ऑयल वगैरह ज़्यादा गिर जाता है और ये साफ़ होना बहुत मुश्किल हो जाता है, तो किसी भी बॉटल में डाल करके आप इसे स्टोर कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर अभी बहुत ज़्यादा गर्म है, इसलिए मैं किसी भी बॉटल में अभी इसे नहीं डालूँगी। तो देखिए इस तरीके से गैस चूल्हे में आप इसे डाल दीजिए, स्प्रे करिए और करने के बाद इस तरीके से अगर आप अपने किचन की सफाई करेंगे तो हर एक चीज़ जो है वो एकदम चमक उठेगा। शैम्पू है इसमें, बेकिंग पाउडर है, इसलिए इसकी जो तेल की चिकनाई होती है, ज़िद्दी से ज़िद्दी जो दाग होता है किचन में, टाइल्स में, वो एकदम साफ़ हो जाता है। कुकिंग करते वक्त जो यहाँ पर मसाले के छींटे पड़ जाते हैं, जिसे हम लोग अक्सर निकालने में बहुत ही ज़्यादा थक जाते हैं, तो इस तरीके से अगर आप स्प्रे करके किसी भी चीज़ कपड़े से अगर रब करिएगा तो वो एकदम साफ़ हो जाएगा, चमक उठेगा। तो आई होप कि आपको मेरी ये टिप्स बेहद पसंद आई होगी। तो इस तरीके की अच्छी अच्छी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपनी फैमिली में, फ्रेंड्स में इसे ज़रूर से शेयर कीजिए। तो देखिए देखते ही देखते जो टाइल्स है वो चमक उठा है। तो फिर मिलूंगी अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त।